प्रेस्ट बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आप जाइन दोस्तों आप सभी का हार्दिक सोगत है इंडिया इस भारत पे आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे तो आज के लेटेस्ट और दंदार वीडियो में आप देखेंगे भारत की दो बहदुर मुस लाते रहें तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और आप में इसके बारे में बात करेंगे जाहिंद जाब भारत यह लोग जान बूच करके जान बूच करके यह रिजवान जैसे अगर अभी देखें इसका तो एक एक करके पंतियां खुलेंगे यह भी बहुत बोला होगा हिजाब के समर्थन में मदर्से के समर्थन में यह बहुत बोला होगा एक दम इसकाल मैं आपसे करना चाहते हूं यह कि हम जब भी बच्चियों की लड़कियों की बेटियों की सुरक्षा की बात करते हैं तो चाहे कोई कितना भी करीबी पुरुष हो, उस पर महिलाएं अपनी बच्ची की सुरक्षा को लेकर इतनी जल्दी भरोसा नहीं करती है, महिलाओं पर लोग भरोसा कर लेते हैं, कहरें महिला है, महिला है, अगर बच्ची को मस्जिद में कुरानी की शिक्षा के लिए माबा तो यही सोच के बेज़ा हो कि मौलाना या पुरुष को या अकेला नहीं है उसकी पत्नी भी है उसकी मौजूदगी में बच्ची सुरक्षित रहेगी बच्ची के साथ ऐसा कुछ नहीं होगा एक महिला उक के अंदर इस तरह की मांसिक तक ऐसे आती है कि एक मासूम बच्ची क जोचर होते हुए उसको देखती थी और इसकी पहलेदारी भी करती थी अमरे इसके तीन तीन तरीके से मैं इसको आपके वीवर्स को सबचाओंगी पहला हूँ कि लानत है उस मुसल्मान माबाप पर जिन को दीनी तालीम के लिए अपनी बच्ची को मदर से भीजना पड़ है या किसी और मौलबी या इमाम के पास या खारी या मुट्टी के पास बेजना पड़ रहा है लानत है उस मुसल्मान माबाप पर हम मैं और आप कुछ भी पूछा जाएं अलकुरान से सही अलबकारे से हम लोग फर्राटे से बताते हैं और लोग जानते भी हैं इस बात को हम तो नहीं गए मदर से हम तो किसी मौलाना इमाम से नहीं पड़े हैं हम तो हमें तो हमारी मा ने हमारे घर में बैठ करके पढ़ाया है जब एक मुसल्मान माबाप जो ये दम भरता है कि वो इसलाम का मानने बाला है और वो अपने ही पैदा किये हुए बच्चों को दीनी देने के खाबिल नहीं है तो वो चिटिंग बास मुसल्मान है पहली बात हो गई दूसरी बात हो गई कि यह जो लड़की का फंडा जो बोला जाता है कि महीला है उस घर में तो मेरी बेटी से क्यूर रहेगी वहीं मुसल्मान महीलाएं फोर्सम करने पे बलीव करती है तबी ही पसंद करती है पर क्या भारत में मान लेजिए 20 क्रोड़ मुसल्मान की आबादी है 20 क्रोड मुसल्मार 00 पीचा जाता है Time है के polygamy Immediate बंद करना चाहिए हम यह नहीं होने देंगे एक आवाज में कभी कहा Halala Chili हम नहीं होने देंगे हम साथ करोड महिला एं जो मैं 논ॉर्मल परस्ंटेज ले रही हूं हम साथ करोड़ भारत की में बाद की मुसल्मान महिला है इस बात का विरोध करते हैं सरवुचे नियाई पालिका को सुवमोटो एक्शन लेकर के इस पर एक्शन लेना पड़ेगा और इमीडियेट पॉलिगे में हलाला बंद करना पड़ेगा कि मैं बड़ी जिम्मेंधारी से कह रही हूं कि हमारे मुसल्मान कम्यूंटी में मसलिंख़ुम में कई ऐसी महिलाएं मुसल्मान है जिनको फोर्सम पसद है जिनको ससुर के साथ भी हलाला के नाम पर सोना पसंद है है सेक्स करना पसंद है देवर के साथ भी जेट के साथ भी उань और सोहर के साथ भी पसंद है क्यों हमें दो नहीं पसंद में और हमारे साथ यह चीजे हुई भी नहीं पुरे खांदान के साथ नहीं लेकिन तो हमने तुनद ऑप यह लिगल ऐ अक्षन लिया ça BILL फिर दी बैरिकेट ओफ लॉल हिया कि इसको बंद होना चाहिए, यह तो घिनओनी चीज है, यह तो अशलीलता वाली चीज है, तो हमें जो चीज बुरी लग रही है, लेकिन आकर साथ करों मुसल्मान महिलाओं को इस भारत पे क्यों नहीं बुरी लग रही है, इसका मतलब है क एक परसंटेज मुसल्मान महिलाओं का है जो इस अश्लीलता को पसंद करता है और उसी परसंटेज में रिजवाना आती है कि उनके इमाम साहब उनके शोहर का इमाम साहब जो मस्जिद के अंदर 10 साल की माइनर बच्ची का बलाकार करते थे वीडियो बनाते थे वो बैट करके बीवी जो है वो देखती थी और मजा लेती थी अदर्वाइस देखेगी क्यों बिल्कुल आपने सही कहा कि अगर वो पहरेदारी कर रही है और देख रही है तो कही न कहीं समर्तन पूरा हासिल है या उनको पता नहीं इसके पीछे क्या उत्देश है माजिकता है तो आशा करते हैं कि वीडियो को आपने अंतक देखा होगा और अमबर जैदी नाजी लाइक खांजी का ये पूरे डिसकेशन आपको काफी पसंद है होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा जहां पर आपने देखा है खुद मुस्लिम होके इन तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें आकि हम अपनी से लेटेस्ट, इंट्रस्टिंग और दमदार वीडियो लाते रहें जाहिंद, जाब भारत